पहरे बच्चों, सभी को नमस्कार, मैं वीबागी लक्ष्मी, जेटपी जीएचस पद्राचलम में हिंदी अध्यापका की काम कर रहा हूँ तो आज मैं आपसे प्रश्न पूछूंगे, ज़रा सोच कर समादान बताईए हमको इस समसार में भहुत प्रेम करने वाली कौन होती है हाँ, आप सच कहा, मा, मा ही, हमको इस समसार में सच्चा प्रेम मा से ही मिलता है अब दूसरे प्रश्न हम, हमारी गर में किसी भी त्योहर हो इसमें ज़्यादा हल्चल करने वाली कौन होती है कौन होती है हम, बच्चा, करेक्ट बच्चे ही ज़्यादा हल्चल करते हैं बच्चों में भी खासकर लड़किया ज़्यादा हल्चल करती है वो अपनी माव की मदद करती है, पापा की मदद करती है, अपनी बाईयों से बहनों से प्रेम जादा करती है, ऐसी सबसे मिलजुलकर रहती है तो बेटी से ही गर को कुशी मिलती है, ए बाद तो सची है ठीक है बच्चों, तो आज हम मा मुझे आने दे, पाट पढ़ेंगे मा मुझे आने दे, ये पाट का नाम है, ये सुनते ही आप, आपको समझ में आये होंगे कि मा मुझे आने दे, यह बाद कौन किसे कह रहे है, कि मा मुझे आने दे, अम्मा नन्नु रानि भू, यह बाद कौन किसे कह रहा है, यह बर यह बर तो नर, हाँ, बेटी अपनी मा से कह रहे है, क्यों कह रहे है, यह बाद जान लेंगे हम, पहले उन्मु की करंदे को मा चाहिए बेहन चाहिए पत्नी चाहिए फिर बेटी क्यों नहीं चाहिए अन्दे की बिटिया करे पुकार मत करो यह अत्याचार समझ गए बच्चो मा चाहिए हम सबको मा चाहिए मा हमको बहुत प्यार करती है हमको जो चाहिए वो बना कर देती है अच्छे अच्छे पकवान बनाते है यह सब करने के लिए हमको मा चाहिए मा नहीं तो रोज ही नहीं पुरा होता और बेहन चाहिए बेहन हमको प्यार करती है हमको राकी बानती है और हमको जो भी कष्ट होगा उसका उपाय निकालता है ऐसी ऐसी बातों के लिए हमें बेहन भी चाहिए और जो बच्चा लणका होगा बड़े होगे बड़े होने के तब शादी करने के लिए पत्नी भी चाहिए जो हमारे जीवन भागिन के लिए रूप में पत्नी भी चाहिए तो यह सब स्त्री की बालिका की पात्र है यह सब फिर बेटी क्यों नहीं चाहिए हमारे समाज बेटी को क्यों पसंद नहीं करती यह सब चाहिए मा चाहिए बहन चाहिए पत्री चाहिए फिबी बेटी को क्यो पसंद नहीं करती अन्देकी बेटिया अन्देकी देकी माने आंके सामने आंको से हम देखने वाली अन्देकी अंटे नहीं अन्देकी अभी तक नहीं देखने वाली बेटिया खरे पुकार अभी तक नहीं देखने वाली इप्पर दाका मनम चूड़नी पापा पुकार तन आक्रंदननी विन्पिस्थुन्दी मत करो यह अथ्याचार नामी दई हिम्सनी चेय कंडियनी तन आक्रंदननी मनकी विन्पिस्थुन्दी समझ गए बच्चों माचाहिये मनका अम्म कावाली बहें चाहिये मनकी अक्का चिल्ली कावाली सोधरी मनलु कावाली पत्तिनी चाहिये मनकी तोर नीड़का उन्ड़ानकी भार्य कावाली फिर बेटी क्यों नहीं चाहिये मनन अलांट अप्पिडु कूतुन्न एंदु कोद्धन कुण्दनारू आड़ शिशुवुनी एंदु कोद्धान कुण नारू अंदेकी बेटिया करे पुकार मन कंटिक कनबडनी शिशुवु ताना आक्रंदनी विन्पिस्तुन्दी मत केमन अंटे मत करो यह अत्याचार नार पटला ये हिमस नी चेय कन्डी यानी चेप्तुन्दी ओके बच्चों ठीके समझ गए है तो मैं आपसे कुछ प्रेश्न पूचेंगे टेक्स्टी बुक में है देखो अंदे की बेटिया क्या कहती है क्या कहती है बच्चों वो कहती है कि मा मुझे बाहर आने दो मुझसे आने के पहले कि मारने की कोशिश मत करो, वो कहती है कि मुझे को बाहर आने दो मा, मुझे बाहर आने से पहले ही मुझे को नहीं मार देना, अच्छे बच्चा, इन पंक्तियों से हमें क्या संदेश मिलता है, यहां पर दो पंक्तिया है न, इन से अपको क्या संदेश, हमको क्या संदेश मिल क्या संदेश मिल रहा है हमें मा चाहिए बेहन चाहिए पतने चाहिए लेकिन बेटी नहीं चाहिए यही संदेश हमें मिल रहा है तीसरा प्रश्न देखो बच्चो नारी के बिना समाज की कलपना असंबव है इस पर अपने विचार बताएए नारी के बिना समाज की कलपना असंबव है नारी के बिना समाज की कलपना एक बार सोचो हाँ, नारी के बिना समाज की कलपना कुछ भी नहीं है एक बार सोचो बच्चो, जब समाज में सब पुरिशी पुरिश होता तो क्या होता? कुछ भी नहीं होता, समाज ही नहीं होता है अब हम उद्देश्य देखेंगे चात्रों को चंद मुक्त कवितावं से फर्चे करवाना है इस कविता के माध्यम से ब्रून हत्यावं का विरोध करने का प्रयास किया जा रहा है लिंग बेद को डटकर विरोध करना ब्रून हत्यावं पर रोक लगा कर बालिका सिक्षा की प्रेरना देना इसका उद्देश्य एपाट आपको देने में उद्देश्य यही है कि क्या है चात्रों को चंद मुक्त कवितावं से पर्चे करवाना है एच उपाई देखते हैं आप कुछ दोहा ऐसे इसमें चंद होता है और अलंकार होता है लेकिन इस कविता में चंद अलंकार जैसे कुछ भी नहीं होता कवैतरी को जो बावनाय आती है उनको वहाँ पर रखती है ऐसे आईसी कवितावं को चंद मुक्त कविता कहते हैं क्या है चंद मुक्त कविता यह मा मुझे आने देख आईसी कविता है चंद मुक्त कविता ऐसी कवितावों को आपको पर्चे करवाना इस पाट का एक उद्देश है और दूसरी उद्देश इस कविता के माध्यम से ब्रून हत्यावों को विरोध करने का प्रयास किया जा रहा है आपको इस पाट कविता के रूप में देने से और एक प्रयास क्या है ब्रून हत्याव ब्रून माने क्या है जो मा के खोक में अम्मा कडपुलो चार महेने के जो पिंडु होते है ना नालकु नेलल ला पिंडम वरको उन्टन दाने ब्रून अनी अंटारन माटा नालु उनलला वायस उन्ना पिन्णम वरकुद उन्नला नी ब्रून नी अंटारू इस ब्रून हत्यावों का विरोध करना हमारे समाज में आजकल ये ब्रून हत्यावे बहुत हो रही है हास्पटल को जाकर स्कानिंग में लड़का या लड़की अम्माया अब्बाया अंतल स्कोनी ये पुड़ैते आदी अम्मायन तेस तुन्दो वेंटने करपलोने चंपे न मनमाटा अब आर्शन चेंज चेसे न मनमाटा जैसा बहुत हम आजकल सुन रहे है ये ही ब्रून हत्या है आप सब ही कही न कही ये सुन कर ही रहेंगे आइसे ब्रून हत्यावं को हमें विरोध करना है कैसे कैसे देखो लिंग बेद को डट कर विरोध करना लिंग बेद लिंग बेद क्या होता है लिंग स्री लिंग पुम लिंग स्त्री और पुरुष्य दोनों का समान वैल्यू है कोई भी अधिक नहीं है, कोई भी कम नहीं है समाज में, दोनों का समान प्रातिनिती है इस समाज में, ऐसे लिंग बेद का डटकर विरोध करना है, strongly हम इसको विरोध करना है, ब्रून हत्यावों पर रोग लगाकर, ब्रून हत्यले कोड़ा आपाली मनों, रोग लगाकर अंटे आपी बालिका शिक्षा की प्रेर्ना देना इसका उद्देशे, बालिका शिक्षा, इसलिए हमारे गावन्मेंट ने एक पालसी भी लादी, बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ, बेटी को बचाकर और उसकी पढ़ाओ, इससे क्या होगा, जब बेटी पढ़ेगी तो उसका सारा गर कुशियों से बढ़ता है, लड़की की पढ़ाई, देश की बलाई, लड़की की पढ़ाई, गर की बलाई, हाँ न, हाँ न, जब किसी भी गर में एक महिला पढ़कर पढ़ेंगे तो वो सारे अपने बच्चों को संबालते हैं, गर की की काम का संबालते हैं, जो भी विशे हैं, सब कुछ वो देख लेते हैं, इसलिए हर गर में महिला पढ़े चुके रहना अत्यनत आवश्यक है, समझे के ये बच्चों, आवर एक पढ़ देखो, इस पाठ का उद्देश, चात्रों को चंद मुक्त कविताओं से खरव इस पाठ का उद्देश है, ब्रून हत्यांका विरोध करने का प्रयास्कीन करना, ब्रून हत्या क्या है, आवर इसका विरोध काईसे करना है, ये बावना है आपकी जागरूत करने का इंच्च ए. लिंग बेत का विरोध करना समाज में स्तरी पूरुष दोनों का समान रूप से देखना हमारे लिए अत्यनत आवश्कता है इसलिए लिंग बेत का हमें विरोध करना है और ब्रून हत्या वों पर रोक लगा कर ब्रून हत्या नहीं होने देंगे हम आज से, ऐसे हम प्रन करना है हमें बाली का शिक्षा के भी प्रेना देना है हमें, बाली का शिक्षा को भी हमें प्रोसाहित करना है अच्छे बच्चो समझ में आ गया आपको उद्देश क्या है एक बाल पढ़ लो अब विदाविशेश एपाट का विदाविशेश देखे तो यहीं एक चंद मुक्त कविता है पहले भी हम जान चुके है यहीं चंद मुक्त कविता है इसमें प्रत्येक पंक्ती कविता विशेश के इर्द गिर्द गुमती रहती है इस कविता में प्रत्येक शब्द इसी विशेश पर क्या बालिका क्या कहती है ब्रून शिशु क्या कहती है वो अपनी मा से क्या बरोसा देता है मा को अपने मा को क्या बरोसा देते है इसी वि होती है और इस कविता में सटीक और प्रबावशाली शब्दों का प्रयोग किया गया है जो अपनी सुनते ही उसका बाव हमारी मन को छूलेती है समझ में आ गया बच्चों यहा तक कवैतीरी परचे देखेंगे कवैतीरी मुदुल जोशी का जन सन 1906 में उत्तरा कांड के कोड गोदा में हुवा इनकी रचनावों का मुख्य विशय नारी चेतनावा समसमाज का निर्मान है इनकी चच्चित रचनाए समकालिन हिंदी कावी में आम आदमी गूम हो गए अर्द की तलाश में शब्दों की खितिस से इन दीनों आदी है बच्चों यह कवैतीरी परचे आपको एक्जाम्स में चार मुआर्कों के प्रश्नों में आने की संभावना है आप इसका मुख्य विशय सीख लो जरूर सीख लो तो देखे आवर एक बढ़ देखो कवैतीरी मुदला जोशिक का जन सन उन्नी सव साट में उत्तरा कांड के काट गोदाम गाव में हुवा इनकी रचनाओं का मुख्य विशय देखे जाए तो इनकी रचनाओं का मुख्य विशय क्या है नारी चेतना और समसमाज का स्थापना इनकी कविताव में मुख्य विशय क्या होता है नारी चेतना और समसमाज का निर्मान करना इनका मुख्य विद्रेश होता है इनकी इसी विशेई चर्चित कत्ते हुए इनकी रचना ये है समकालिंग हिंदी कावी में आम आदमी गूम हो गए अर्द की तलाश में शब्दों के खिदिस से इन दिनों आदि ठीक है बच्चो यहां तक आप समझ चुके हैं तो हम दूसरी काव्शामे हम मिलेंगे दन्यवाद